Hello my dear students, welcome करता हूं मैं Bharat Panchal और Chemistry Guruji अगेन आप सबका एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे concept and tricks of electronic configuration. Electronic configuration एक ऐसा कंसेप्ट है, अगर कोई बच्चा Chemistry पढ़ना चाहता है, चाहे वो इलेवंथ का हो, ट्वेल्थ का हो, जेई के लिए प्रिपेयर करो, नीट के लिए प्रिपेयर करो, हर एक बच्चे को आनी चाहिए Electronic Configuration. और सिर्फ एक दो ट्रिक्स याद रखने भर से नहीं होगा, आपको प्रॉपर कंसेप्ट भी पता होना चाहिए, क्योंकि अब पेपर के पैटर्न, एग्जाम पैटर्न बदलने लगे हैं। तो इस वीडियो में मे बी ये थोड़ी सी लेंथी वीडियो हो सकती है दूसरी वीडियो से, बट हाँ इसमें एक एक पॉइंट को अच्छे से समझाया गया है। आपको Electronic Configuration बहुत अच्छे से समझ में आएगी। और बीच में कुछ क्वेश्चन मैंने आपसे पूछे हैं और मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आप उन क्वेश्चंस के आंसर मुझे करोगे, सो that मुझे पता चले कि आपको कितना समझ में आया है। और इस लेक्चर के बढ़िया से जो नोट्स बने हुए हैं वो नोट्स आपको मिल जाएंगे टेलीग्राम चैनल पर, जो कि Bharat Panchal sir के नाम से है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Electronic Configuration. Electronic Configuration का मतलब क्या होता है कि आपके पास कोई एटम है और उसके पास इलेक्ट्रॉन्स है, उन इलेक्ट्रॉन्स को आपने फिल करना है। और ये फिल करने वाला कंसेप्ट कहां से आया? आफबाउ प्रिंसिपल से आया। आफबाउ किसी साइंटिस्ट का नाम नहीं है, आफबाउ का मतलब होता है बिल्डिंग बनाना, है ना। बेस से बिल्डिंग बना रहे हैं, इलेक्ट्रॉन्स को स्टार्टिंग से फिल कर रहे हैं। अब स्टार्टिंग से कैसे फिल करते हैं? सबसे पहले इलेक्ट्रॉन आप उस सब शेल में, उस ऑर्बिटल में फिल करते हो जिसकी एनर्जी सबसे कम है। उसके बाद आप इलेक्ट्रॉन उस ऑर्बिटल में फिल करते हो जिसकी एनर्जी थोड़ी ज्यादा है, फिर जिसमें थोड़ी सी और ज्यादा है। अभी हमें एनर्जी वाला कंसेप्ट कहां से पता चलेगा? पहली बात, आफबाउ प्रिंसिपल क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग करनी है। फिलिंग करनी है कैसे? एनर्जी के इंक्रीजिंग ऑर्डर में, अलग अलग ऑर्बिटल्स होंगे, उनकी अलग अलग एनर्जी होगी उसके ऑर्डर में। अब किस ऑर्बिटल की कितनी एनर्जी है ये हमें पता चला था एन प्लस एल रूल से। इस रूल का दूसरा नाम होता है बेटा जी बोहर बुरी रूल। क्या बोलते हैं इसको? एन प्लस एल रूल को बोहर बुरी रूल भी बोल दिया जाता है। अभी बोहर बुरी रूल हमें क्या बताता है? बोहर बुरी रूल हमें बोलता है, देखो जैसे मैंने कभी वन एस लिख दिया तो ये जो आगे लिखा जाता है ना ये होता है एन, और ये जो आगे पीछे लिखा जाता है होता है एल। एन का मतलब होता है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर और एल का मतलब होता है एजीमुथल क्वांटम नंबर। एल की कुछ वैल्यूज होती हैं जैसे zero, one, two, three, four, five, six, इस तरह से। जीरो का मतलब है it means ये एस है, एस सब शेल की बात हो रही है। वन है it means ये पी है, ये डी है, ये एफ है, ये जी है, ये एच है, ये आई है। वैसे तो आपकी कहानी एफ तक हो जाएगी, सो ऑन सो ऑन चलता है। जैसे मैं आपसे पूछता हूं वन एस में से और टू एस में से किसकी एनर्जी ज़्यादा है? वन एस, देखिए ये एन होता है और ये एल होता है। वन एल क्या है यहाँ पर? जीरो, ये टू एस है, वन नहीं, देखिए पहले वाला एन होता है तो ये क्या होगा? टू प्लस जीरो। तो आपको पता है कि किसकी एनर्जी ज़्यादा है, टू एस की एनर्जी ज़्यादा है। अगर मैं आपसे पूछता हूँ टू पी और थ्री डी में से किसकी एनर्जी ज़्यादा है? टू पी की एनर्जी देखो, ये अगले वाला एन होता है टू और पी है, पी का मतलब यहाँ पर एल की वैल्यू क्या होगी? वन। सिमिलरली अगर मैं थ्री डी की बात करता हूं तो यहाँ पर एन की वैल्यू क्या होगी? थ्री, और सिंस यहाँ पर डी है बेटा जी तो ये क्या होगा, एल की वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पर? टू हो जाएगी। तो two plus one three, three plus two five, तो ऑब्वियसली इसकी एनर्जी ज़्यादा है। हाँ, कई केसेस में एनर्जी सेम भी हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास है हम्म, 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 Three P and four S. अगर आप इन दोनों की एनर्जी देखो एन प्लस एल के अकॉर्डिंग, तो थ्री प्लस वन और यहाँ पर फोर प्लस जीरो। अगर कभी ऐसा हो जाता है तो जिसकी एन की वैल्यू ज़्यादा, जिसकी एन की वैल्यू ज़्यादा, हायर एन, अच्छा ये तभी लगाना है अगर एनर्जी सेम आ रही है, हायर एन हायर एनर्जी, बेटा जी ये है। तो ये थ्री प्लस वन फोर, ये फोर प्लस जीरो फोर, तो यहाँ पर एन की वैल्यू इसकी ज़्यादा है तो इसकी एनर्जी ज़्यादा हो जाएगी। ये होता है एन प्लस एल रूल और इसी के अकॉर्डिंग अब हमको चलना है। अब हमने बहुत सारे सबशेल को, बहुत सारे ऑर्बिटल्स को लिया और लगा दिया। अच्छा, आपके जो सिलेबस में आते हैं चार तरह की सबशेल होती हैं, S, P, D and F. S में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन जाते हैं, पी में मैक्सिमम छह इलेक्ट्रॉन जाते हैं, डी में टेन, एफ में फोर्टीन। इनमें फोर फोर का गैप होता है। जितने इलेक्ट्रॉन जा सकते हैं मैक्सिमम उसके हाफ ऑर्बिटल होते हैं। जैसे एस में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन जाते हैं ना, तो एस का एक ऑर्बिटल होता है। पी में छह इलेक्ट्रॉन जाते हैं तो तीन ऑर्बिटल होते हैं। डी में दस इलेक्ट्रॉन जाते हैं तो फाइव ऑर्बिटल्स होते हैं। एफ के फोर्टीन इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम जाते हैं तो इसके सेवन ऑर्बिटल्स हुआ करते हैं। तो अब मैंने ऑफबाउ प्रिंसिपल का ये जो पैटर्न है, ये जो एनर्जी का पैटर्न है, उसके लिए हम लोगों ने ऑफबाउ प्रिंसिपल लिख रखा है। तो सबसे पहले हम लोगों ने क्या लिखा है, एस को लिखा है वन टू एट तक, one S, two S, three S, four S, five S, six S, seven S, eight S. अब एक नंबर ऊपर से छोड़ दिया, एक नंबर नीचे छोड़ दिया। अब हम क्या लिखेंगे बेटा, P, two P, three P, four P, five P, six P, seven P. फिर एक नंबर ऊपर से छोड़ दिया, एक नंबर नीचे छोड़ दिया, हम क्या लिखेंगे, D, three D, four D, five D, six D. एक नंबर ऊपर से छोड़ दिया, एक नंबर नीचे छोड़ दिया, हम लोग क्या लिखेंगे, एफ, फोर एफ, फाइव एफ। अब क्या करेंगे हम लोग बेटा जी, तीर चलाएंगे, है ना, और पहले दो तीर से एक एक की हत्या कर देंगे, एक एक को मार देंगे। अगले दो तीर से दो दो को मार देंगे, है ना, अगले दो तीर से तीन तीन को मार देंगे, अगले दो तीर से चार चार को मार देंगे। लो भाई ये मार दिए। यही ऑर्डर होता है, अगर आप करके देखोगे ना तो ऑर्डर यही बनेगा। तो ये हमारे पास कौन सी एरो है, ये हमारे पास फर्स्ट एरो है बेटा जी, हमारे पास सेकंड एरो है, ये थर्ड एरो है, ये फोर्थ एरो है, ये फिफ्थ एरो है, ये सिक्स्थ एरो है, ये सेवन्थ एंड ये एट्थ। फर्स्ट एरो ने सबसे पहले किसे कट किया है, वन एस को। सेकंड एरो ने किसे कट किया है, टू एस को। अगर आप ध्यान से देखो तो टू एस। थर्ड एरो किसको कट कर रही है, two P and three S को, two P three S. Fourth arrow किसे कट कर रही है, अगर ध्यान से देखो तो थ्री पी फोर एस को। फिफ्थ एरो किसे कट कर रही है बेटा, three D four P five S. Six arrow किसे कट कर रही है, four D five P six S. Seventh arrow किसे कट कर रही है, four F five D six P seven S. Eighth arrow किसे कट कर रही है बेटा जी, अगर आप ध्यान से देखो तो five F six D seven P eight S. वैसे इतनी दूर तक आपको जाने की जरूरत नहीं है, आपकी कहानी फोर एस थ्री डी तक ही हो जाती है, बट फिर भी पूरा कंसेप्ट सीखना है तो पूरी बात आपको पता होनी चाहिए कि यहाँ तक जाएंगे, ठीक है ना। ये one S, second arrow two S, फिर थर्ड एरो जा रही है two P three S, fourth arrow जा रही है three P four S, fifth arrow जा रही है three D four P five S, six arrow जा रही है four D five P six S. इस तरह से हम लोग करते हैं। अब सबसे पहले हम लोग कॉन्फ़िगरेशन कर रहे हैं बोरोन की। जैसे बोरोन है, बोरोन का एटॉमिक नंबर फाइव होता है, फाइव जितना एटॉमिक नंबर होता है उतने ही इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो बोरोन ने भंडारा दिया और ये बोलता है कि मेरे पास पांच रोटी है, आ जाओ जिसको खानी है। तो ऑर्डर रहेगा आने का ये वाला, सबसे पहले कौन आएगा, वन एस आएगा कि हाँ मुझे भूख लगी है बताओ मैं खाऊंगा। तो बोलेगा बोल बे तू कितनी रोटी खा लेगा, ये बोलेगा मालिक मैं दो रोटी खा लूंगा। तो वन एस को हम कितनी क्या कर देंगे, वन एस टू, ऐसे मैक्सिमम दो जा सकते हैं, हमारे पास पांच रोटियां थी, दो चली गई। फिर वन एस के बाद कौन आएगा बेटा, ऑर्डर में देखो तो वन एस के बाद हमारे पास आ रहा है टू एस, तो टू एस भी टू, ठीक है, दो चली गई, एक बची। टू एस के बाद कौन आएगा, टू पी, ये टू पी से पूछेगा तू बोल बे कितनी खा लेगा, यहाँ पे हमने लिखा है एस में मैक्सिमम दो जाते हैं, पी में मैक्सिमम छः, डी में टेन, एफ में फोर्टीन, पी में छः जा सकते हैं, बट हमारे पास कितने बचे, हमारे पास सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन ही बचा है, ठीक है, तो एक इलेक्ट्रॉन इसमें चला गया। अच्छा, जिसमें लास्ट इलेक्ट्रॉन जाया करता है ना वो उसका ब्लॉक होता है। जैसे इसमें लास्ट इलेक्ट्रॉन पी में जा रहा है तो बेटा ये हमारे पास कौन से ब्लॉक का एलिमेंट है, ये हमारे पास पी ब्लॉक का एलिमेंट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो जैसे सोडियम है, सोडियम के भी में भी यही होगा। सबसे पहले कौन आएगा, वन एस खाने आएगा, वन एस में दो इलेक्ट्रॉन चले जाएंगे। वन एस के बाद कौन जाएगा, टू एस, टू एस से पूछेगा तू बोल भाई कितनी खा लेगा, ये बोलेगा मालिक मैं दो रोटियां खा लूंगा, टू एस में टू। टू एस के बाद कौन आएगा, टू पी, पी में कितने जाएंगे, छः। टू पी के बाद कौन आ रहा है बेटा, अगर आप ऑर्डर देख पा रहे हो, टू पी के बाद आ रहा है हमारे पास थ्री एस, तो थ्री एस में कितने चले जाएंगे, थ्री एस में दो जा सकते हैं, एस में दो जा सकते हैं, इसके पास बचेंगे कितने, दो, दो चार छः दस, ग्यारह थे, सिर्फ एक बचा है, तो यहाँ पर थ्री एस में कितना हो जाएगा, वन, और यहाँ पर लास्ट इलेक्ट्रॉन एस में जा रहा है, तो बेटा ये कौन से ब्लॉक का एलिमेंट कहलाएगा, ये हमारे पास एस ब्लॉक का एलिमेंट कहलाएगा। आगे बढ़ते हैं, जैसे कि हमारे पास क्लोरीन है, क्लोरीन की कॉन्फ़िगरेशन करो, अगेन सेम पैटर्न होगा, one S two, two S two, two P six, three S two और थ्री पी में कितने जाएंगे, फाइव जाएंगे। देखो आप दो पहले वाले फिल करते चलो full, one S two, two S two, two P six, three S two और थ्री पी में कितने हो गए हैं, फाइव। और सिंस यहाँ पर लास्ट इलेक्ट्रॉन पी में गया है तो ये एलिमेंट हमारे पास किसका कहलाएगा, पी ब्लॉक का। इसी तरह से हम लोग कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं आयंस की, जैसे कि ये हमारे पास एक कटायन है, कटायन कैसे बनते हैं, by the loss of electron. ये हमारे पास एक अनायन है, अनायन कैसे बनता है, by the gain of electron. तो मैं सबसे पहले इसकी कॉन्फ़िगरेशन करता हूँ सोडियम की। सोडियम का एटॉमिक नंबर इलेवन होता है, इलेवन के अकॉर्डिंग अगर मैं इसकी कॉन्फ़िगरेशन करूंगा तो बेटा जी कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगी, one S two, two S two, two P six, three S one, है ना। तो आप देखो दो, दो चार छः दस और एक ग्यारह। अब प्लस है, प्लस मतलब आपको माइनस करना पड़ेगा, और माइनस कहाँ से होगा, बाहर से, है ना। तो यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन माइनस कर दिया, थ्री एस में जीरो हो गए, तो कॉन्फ़िगरेशन रहेगी one S two, two S two, two P six. जैसे मैं क्लोरीन की कॉन्फ़िगरेशन कर रहा हूँ, वैसे तो ऊपर कर भी रखी है, आपको पता ही होगा। क्या आएगा बेटा, one S two, two S two, two P six, three S two, three P five, है ना। ये तो क्लोरीन की कॉन्फ़िगरेशन होगी है जब इसका एटॉमिक नंबर सेवनटीन है, बट इसके ऊपर माइनस चार्ज लगा हुआ है। माइनस चार्ज तभी आता है अगर किसी ने इलेक्ट्रॉन का गेन किया है, जब किसी के पास इलेक्ट्रॉन आए हैं, एक इलेक्ट्रॉन भी आ सकता है, दो भी आ सकते हैं। तो क्या होगा, क्योंकि इसके पास एक इलेक्ट्रॉन आया है तो वो आ जाएगा आउटर मोस्ट में, जाते भी बाहर निकलते हैं आउटर मोस्ट से, आते हैं वो भी आउटर मोस्ट में आते हैं। तो पी में एक इलेक्ट्रॉन आएगा और जगह भी है, तो पी में यहाँ पर क्या हो जाएगा बेटा जी, सिक्स हो जाएंगे। इस तरह से हम लोग आयंस की कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं। आप चाहो तो एक दो एग्जांपल मैं आपको दे देता हूँ। जैसे आप लोगों ने सल्फर की कॉन्फ़िगरेशन करनी है, सल्फर का एटॉमिक नंबर होता है सिक्सटीन, और इसके बाद आप चाहो तो सल्फर टू नेगेटिव की कॉन्फ़िगरेशन भी कर देना, और ये बता देना सल्फर की जब आप कॉन्फ़िगरेशन करोगे तो वो कौन से ब्लॉक का है। थोड़े से कॉम्प्लेक्स चलते हैं। अच्छा, अब बहुत सारे बच्चे होते हैं कि सर कोई बढ़िया सी ट्रिक बताओ कॉन्फ़िगरेशन की, ये मेरे को बढ़िया लगती है। आप लोगों ने एक फिल्म देखी होगी धमाल, है ना, उसमें होता है अय्यर, वेणुगोपाल अय्यर, मुत्तु स्वामी, रंगा स्वामी, इस तरह से चलता है ना वो। इस तरह से आप लोग कर सकते हो। सबसे पहले ऐसे लिखेंगे, स्वामी स्वामी लिख दिया। फिर आ जाओ अगली उस पर रो में, प्यारे स्वामी प्यारे स्वामी, डैशिंग प्यारे स्वामी, डैशिंग प्यारे स्वामी, फुल डैशिंग प्यारे स्वामी, फुल डैशिंग प्यारे स्वामी। अब जैसे सबसे पहले फर्स्ट रो में आपने एस को लिखा है तो एस को वन टू एट तक लिख दो, one S, two S, three S, four S, five S, six S, seven S, eight S. S के बाद आप क्या लिखोगे, पी, और पी को कहाँ से कहाँ तक लिखोगे बेटा, जिस रो से आ रहा है, सेकंड रो से आया तो two P, three P, four P, five P, six P, seven P. उसके बाद डी को लिखोगे three D, four D, five D, six D. F हमारा फोर्थ रो से आ रहा है, फोर एफ और ये फाइव एफ। स्वामी स्वामी प्यारे स्वामी प्यारे स्वामी, डैशिंग प्यारे स्वामी, डैशिंग प्यारे स्वामी, फुल डैशिंग प्यारे स्वामी, फुल डैशिंग प्यारे स्वामी। इस तरह से हमने किया है। एस फर्स्ट रो से आ रहा था तो एस को वन से लिखना स्टार्ट किया और एट तक लिख दिया। फिर पी सेकंड रो से आ रहा था, टू से स्टार्ट किया और जहां तक पी है लिखते चले गए। डी जो है हमारा थर्ड रो से आ रहा था, थर्ड से आए और लिखते चले गए। एफ हमारा फोर्थ रो से आ रहा था तो आए और लिखते चले गए। इस तरह से हो जाएगा। अच्छा, इसके बाद हमारे पास आता है हंड्स रूल। हंड्स रूल क्या बोलता है, pairing of electron doesn't take place in orbital until each each orbital is singly occupied. Pairing तब तक नहीं होगी जब तक सब अनपेयर ना हो। पेयरिंग तब तक नहीं होगी जब तक सब अनपेयर ना हो। मैं इसकी सेंस समझाता हूं। आप नाइट्रोजन की कॉन्फ़िगरेशन करो, कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगी, one S two, two S two, two P three. अच्छा, एस के कितने ऑर्बिटल बनते हैं बताया था ना, जितने मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन जाते हैं उसके हाफ ऑर्बिटल बनते हैं। तो एस का बनता है एक ऑर्बिटल। टू एस के कितने ऑर्बिटल बनेंगे, टू एस का भी एक ऑर्बिटल। और टू पी के कितने ऑर्बिटल बनेंगे बेटा, पी के बनते हैं तीन ऑर्बिटल। ये हमारे पास टू पी है। तो इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग स्टार्ट करो। जैसे एस में दो है, पहला इलेक्ट्रॉन ऐसे गया और फिर उल्टा हो गया, ठीक है, अपोजिट स्पिन में डालते हैं, जब पेयरिंग होती है तो अपोजिट, ठीक है। टू एस में दो इलेक्ट्रॉन है, टू एस में एक ये और ये दो। अब पी में तीन इलेक्ट्रॉन है। अब पी में तीन इलेक्ट्रॉन आप कैसे भरोगे, क्या आप ऐसे भर सकते हो ऐसे? तो इसका आंसर है नो। आप पेयरिंग तब तक नहीं करोगे जब तक जितने वहां पर ऑर्बिटल हैं जब तक वो सारे सिंगली ऑक्यूपाइड ना हो जाए। पेयरिंग उससे पहले आप लोग नहीं कर सकते हो, ठीक है ना। तो देखिए क्या होगा बेटा, यहां पर पहले एक, यहां पे दो और एक यहां पर तीन, क्लियर है। अब ऑक्सीजन पे आ जाओ। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर एट है। एटॉमिक नंबर एट के हिसाब से जब आप कॉन्फ़िगरेशन करोगे one S two, two S two, two P four, है ना, दो दो चार और चार आठ, यही है ना ऑर्डर भाई। देखो ना, वन एस के बाद टू एस के बाद टू पी, वन एस में टू, टू एस में टू और टू पी में फोर चले गए। तो सबसे पहले हमारे पास वन एस आएगा, ये हमारे पास है वन एस, उसके बाद ये हमारे पास है टू एस, और पी के कितने ऑर्बिटल बनते हैं बेटा, तीन बनते हैं। कहाँ पे बोली है सर आपने ये बात, आप ये देखो ना, यहाँ पर बोली है ना, ये एस में दो जाते हैं मैक्सिमम तो हाफ, पी में सिक्स जाते हैं उसका हाफ थ्री, डी में टेन जाते हैं उसका हाफ फाइव, तो इस तरह से जाता है। अब इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग स्टार्ट कर दो, तो सबसे पहले एस में गए कितने इलेक्ट्रॉन, दो, एक, दो, टू एस में गए दो, एक और ये दो। अब पी में चार गए हैं तो चार कैसे भरोगे बेटा जी, सबसे पहले सारे ऑर्बिटल सिंगली ऑक्यूपाइड होने चाहिए, तो एक, दो और ये तीन। अब जब फोर्थ इलेक्ट्रॉन आप लोग डालोगे तो वो यहाँ से स्टार्टिंग से पहले वाले से ही पेयरिंग स्टार्ट करते हैं। तो इस तरह से ये हमें बोलता है हंड्स रूल। आगे आ जाओ, कॉन्फ़िगरेशन की जा सकती है with the help of noble gas. Noble gas को हम इनर्ट गैसेज भी बोलते हैं। इनर्ट गैसेज मतलब जो रिएक्शन नहीं करते, जिनकी कॉन्फ़िगरेशन चेंज नहीं होती है। अब देखिए किस तरह से किया जा सकता है। नोबल गैसेज को याद रखने की ट्रिक सबको पता है, हीना, नीना और कटरीना जीती रहना, या फिर आपको कोई बढ़िया ट्रिक आती है तो वो भी बता देना। तो helium, neon, argon, krypton, xenon and radon, atomic number two, ten, eighteen, thirty six, fifty four, eighty six. ये एटॉमिक नंबर कैसे याद रखना है ये मैंने पिछली वीडियो में बताया था आपको, जिसमें बात की थी हम लोगों ने पीरियोडिक टेबल की, पीरियोडिक टेबल को कैसे याद करना है। अब देखो इससे फ़ायदा क्या होगा, मैं यहाँ पे ना कुछ कॉन्फ़िगरेशन लिख देता हूँ। ओके, मैं इनको उड़ा देता हूँ क्योंकि ये मैं पहले भी करवा चुका हूँ, है ना, मैं पिछले से ही उठा लेता हूँ सो that कि आपका टाइम बचे। और मेरा पूरा पर्पज़ यही है कि वीडियो जो है टाइम सेविंग हो, डाटा मैं मैक्सिमम दे सकूँ, कोई बात मैं छोड़ू ना, डाटा मैक्सिमम दे सकूँ। अब जैसे ये है, अब बोरोन की आपने कॉन्फ़िगरेशन कर दी one S two, two S two, two P one, बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है, बट इससे भी अच्छी हो सकती है। इससे अच्छी क्या हो सकती है बेटा, इससे अच्छा क्या हो सकता था इसमें, इससे अच्छा इसमें ये हो सकता है कि आप क्या कर दो, आप ये देखो कि बोरोन जो है जिसका एटॉमिक नंबर फाइव है, फाइव से पहले नोबल गैस कौन सी आ जाएगी, फाइव से पहले नोबल गैस आ रही है हीलियम, तो हीलियम कितनों को कवर कर सकती है, हीलियम दो को कवर कर सकती है। हीलियम ने दो को कवर कर लिया, वन एस टू को कवर कर लिया, उसके बाद क्या बचेगा हमारे पास, two S two, two P one. ये भी तरीका बहुत ट्रेंड में है, इवन यही तरीका ज्यादा ट्रेंड में है, इसी के अकॉर्डिंग हम लोग करने वाले हैं। सोडियम है, सोडियम का एटॉमिक नंबर इलेवन है, इलेवन से पहले नोबल गैस कौन सी आ रही है, इलेवन से पहले नोबल गैस आ रही है नियॉन, है ना। तो इसको आप कैसे कर सकते हो बेटा जी, आप लोग लिखोगे नियॉन, नियॉन का एटॉमिक नंबर कितना है टेन, तो वो कहां तक कवर कर जाता है, नियॉन कवर कर जाता है two S two, two P six तक, टू पी सिक्स तक उसने कवर किया है ना, दो, दो चार छः दस, एटॉमिक नंबर दस है, दस तक उसने कवर कर लिया। उसके बाद हमारे पास बचेगा थ्री एस वन। जैसे क्लोरीन है जिसका एटॉमिक नंबर कितना है बेटा जी, सेवनटीन है, तो सेवनटीन से पहले नोबल गैस कौन सी आ रही है, उससे पहले वाली नोबल गैस देखनी है। क्लोरीन का एटॉमिक नंबर सेवनटीन है, सेवनटीन से पहले नोबल गैस है हमारे पास नियॉन ही है, और नियॉन कहाँ तक कवर कर जाता है, टू पी सिक्स तक कवर कर जाता है। उसके बाद क्या बचेगा हमारे पास, three S two, three P five. ये आपको प्रैक्टिस से पता चल जाएगा, इतनी डरने की जरूरत नहीं है थोड़ी सी, ठीक है। अब जैसे स्कैंडियम है, स्कैंडियम की मैं कॉन्फ़िगरेशन करूँ तो क्या होगी बेटा, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, three D one, है ना, दो, दो चार छः दस, दो बारह छः अठारह, दो बीस और एक इक्कीस। अब आप ये देखो कि इससे पहले नोबल गैस कौन सी आ रही है, एटॉमिक नंबर वन ट्वेंटी वन से पहले जो नोबल गैस आ रही है वो आर्गन आती है, जिसका एटॉमिक नंबर कितना होता है अठारह।
ठीक है बेटा, एटॉमिक नंबर 18 आता है। अब 18 तो कहाँ तक कवर कर जाता है, थ्री पी सिक्स तक कवर कर जाता है, यहाँ तक तो इसने कवर कर लिया। इसके बाद हमारे पास आ जाएगा four S two three D one. Yes no, इस तरह से कॉन्फ़िगरेशन की जा सकती है। अब जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं थ्री डी सीरीज से। थ्री डी सीरीज को याद रखने की ट्रिक क्या है? अच्छा एक चीज़ मैं आप लोगों से पूछ लेता हूँ। हम्म, हम्म, हम्म। Okay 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 okay, bromine है हम्म, या फिर पोटेशियम है जिसका एटॉमिक नंबर 19 है। पोटेशियम से पहले नोबेल गैस कौन सी आएगी या इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी अकॉर्डिंग टू you? कुछ क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूँ और वो इसलिए पूछ रहा हूँ सो that कि आप आंसर करो और पता लगे मुझे कितना समझ में आप लोगों को आया है। चलो थ्री डी सीरीज पे आते हैं। थ्री डी सीरीज को याद रखने की ट्रिक क्या है? सुनो तुम विवाह कर लो मुझसे फिर कोई नहीं कहेगा जानू। मैं पहले बता चुका हूँ कि ये ट्रिक मैंने नहीं बनाई है, किसी और टीचर की है, मुझे बहुत अच्छी लगी है, that's why मैं बच्चों को करवा रहा हूँ। आप लोगों के पास कोई अच्छी ट्रिक को कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो बेटा ये सारे मैंने लिख दिए, scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc. यहाँ पर दो केस एक्सेप्शनल हैं, उनकी बात हम करेंगे थोड़ी देर बाद, बाकी दूसरों को देख लेते हैं पहले। तो बाकी सब में क्या है, जैसे स्कैंडियम है, अच्छा एटॉमिक नंबर मैंने नहीं लिखे हैं, क्षमा चाहता हूँ, इंसान गलतियों का पुतला है, माफ़ कर दीजिए, मैं गलतियाँ करता रहता हूँ। 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 एंड 30। अब ये देखो कि यार इतने एटॉमिक नंबर जो हैं 21 से 30 तक, इनसे पहले नोबल गैस कौन सी आएगी? 21 से 30 तक आर्गन ही आ रही है, क्योंकि ये तो 37, 38 वालों से पहले आएगी ना। 21 से 30 तक में सब में आर्गन आएगी, तो मैंने सबके लिए आर्गन लिख दिया। 18 को कवर कर रहा है, four S two three D one, इक्कीस हो गया, four S two three D two बाईस हो गया, four S two three D three, यहाँ पर four S two three D four होना चाहिए था बट थ्री डी फाइव हुआ, क्यों हुआ वो देखेंगे। बाकी देखो manganese four S two three D five, iron four S two three D six, cobalt four S two three D seven, nickel four S two three D eight, है ना, copper four S two three D nine होना चाहिए था, क्यों नहीं हुआ वो देखेंगे, zinc four S two three D ten. Clear है बेटा? अच्छा ये जो अगले वाला होता है ना, ये ये एन होता है, एन का मतलब प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, ये हमें शेल के बारे में बताता है, valence shell, outer most shell. ये फोर्थ है और ये थर्ड है। अब ये बड़ा नंबर है तो जनरली बुक्स के अंदर आप देखोगे कि जो आउटर मोस्ट शेल है उसको आउटर में रखें तो ज़्यादा सही है। ये गलत नहीं है, ये सही है, बट ज़्यादा सही ये है कि हम इसको ऐसे कर दें, फोर वाले को बाद में कर दें, सो that कि हम बाहर वाली शेल को बाहर दिखाएं। अब यहाँ पर दो केस एक्सेप्शनल गए हैं हमारे, कौन कौन से बेटा? एक तो क्रोमियम वाला है ना और एक कॉपर वाला। अब इसका क्या रीजन है? देखा गया कि जो Electronic Configuration होती है दो केसेस में बहुत ज्यादा स्टेबल हो जाती है। जब भी कोई सबशेल S P D F, S को चलो छोड़ो, पी डी एफ जो है वो दो केसेस में बहुत ज्यादा स्टेबल हो जाते हैं। कब? या तो वो एग्जैक्टली हाफ फिल्ड हो जाएं या फिर एग्जैक्टली फुली फिल्ड हो जाएं।
तो उनकी पूरी कोशिश होती है कि या तो हम हाफ फील्ड हो जाएं या फिर फुली फील्ड हो जाएं, हर एक की कोशिश ये रहती है। अच्छा, ये ज़्यादा स्टेबल होते क्यों हैं? इसके दो रीजन होते हैं। एक तो सिमेट्री आ जाती है, हाफ फील्ड हो फुली फील्ड हो, सिमेट्रिकल लगता है वो स्ट्रक्चर, और एक्सचेंज एनर्जी बहुत हाई होती है उन केसेज में। इन दो केसेस की वजह से ही हाफ फील्ड और फुली फील्ड कॉन्फ़िगरेशन ज़्यादा स्टेबल होती हैं। जैसे पी है, पी फुली फील्ड कब होगा? जब उसके पास सिक्स हो। हाफ फील्ड कब होगा? जब उसके पास थ्री हो। डी फुली फील्ड कब होगा? जब उसके पास टेन हो। हाफ फील्ड कब होगा? जब उसके पास फाइव हो। एफ फुली फील्ड कब होगा? जब उसके पास फोर्टीन हो। और हाफ फील्ड कब होगा? जब उसके पास सेवन हो। तो उनकी कोशिश रहती है कि हम ये करें। मैं आपको एग्जांपल देकर समझाता हूँ। जैसे कि आपने क्रोमियम किया, क्रोमियम का एटॉमिक नंबर ट्वेंटी फोर है, कॉन्फ़िगरेशन करो तो A R eighteen, four S two और थ्री डी क्या हो जाएगा बेटा? फोर हो जाएगा। सिमिलरली आप कॉपर का केस भी कर सकते हो। कॉपर का एटॉमिक नंबर ट्वेंटी नाइन है, आप अगर इसकी कॉन्फ़िगरेशन करोगे ए आर एटीन अठारह, फोर एस टू और थ्री डी नाइन। क्लियर है? बट ऐसी कॉन्फ़िगरेशन वैलिड नहीं है, मानी नहीं जाएंगी। मानी कौन सी जाएंगी जो हम अभी लिखेंगे। जैसे फोर एस है, एस है तो यहाँ पर एक ही ऑर्बिटल बनता है, और डी के कितने ऑर्बिटल बनते हैं बेटा जी? फाइव ऑर्बिटल्स बनते हैं। ठीक है, इस तरह से यह है फोर एस, यह है थ्री डी। सिमिलरली यहाँ पर भी क्या होगा बेटा जी, यहाँ पर हमारे पास ये है फोर एस और ये है हमारे पास three D. Getting my point? अब आ जाओ पॉइंट पे। अब एस में दो इलेक्ट्रॉन फिल कर देते हैं, जैसे कि ये हो गया, और डी में कितने इलेक्ट्रॉन फिल कर देते हैं? एक, दो, तीन, चार। तो अब अगर एक और ऑर्बिटल के अंदर वो सिंगल आ जाएगा तो सिमेट्री आ जाएगी कि सारे सिंगल सिंगल हैं। ठीक है, तो ये क्या करता है बेटा जी, ये अपना एक इलेक्ट्रॉन ले लेता है किससे? एस से। एस को बोल देगा कि भाई अपना एक इलेक्ट्रॉन मुझे दे दे इधर। एस, एस का मतलब होता है शरीफ, वो दे देता है। इतना ज़्यादा एनर्जी गैप होता नहीं है इनके बीच में, तो एक्सचेंज चलता है। ठीक है, और डी का मतलब होता है दबंग, मतलब मैंने इसको ऐसे याद रखा हुआ है कि डी दबंग है तो वो इलेक्ट्रॉन छीन लेता है। रीजन है इसके पास कि भाई मुझे स्टेबल होना है। ये बोलेगा स्टेबल कैसे होगा तू, भाई एक रूल बना था कि जो हाफ फील्ड होगा फुली फील्ड होगा वो ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा, तो मेरे को ज़्यादा स्टेबल होना है तो मेरे को अपना एक इलेक्ट्रॉन दे दे। अब बात आते हैं सिमेट्री क्या है। सिमेट्री आपको दिखाई दे रहा है, सारे एक डायरेक्शन में है। एक्सचेंज एनर्जी का मतलब क्या होता है कि सेम, सेम स्पिन के जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो एक दूसरे को एक्सचेंज कर सकते हैं। ठीक है, जैसे ये है, ये इसको एक्सचेंज कर सकता है, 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 ये है, ये इसको एक्सचेंज कर सकता है, इसको एक्सचेंज कर सकता है, इसको। तो बहुत सारी पॉसिबिलिटी है इधर। जितनी ज़्यादा एक्सचेंजेस पॉसिबल हैं उतनी ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती है, और जितनी ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती है उतना ज़्यादा स्टेबल होता है सेम स्पिन वाले। तो इस जितनी स्टेबिलिटी कहीं पर नहीं है, कंफ्यूज मत होइए, सेम स्पिन वाले ज़्यादा स्टेबल होते हैं और सिमेट्री बन रही है और सेम स्पिन वाले एक दूसरे को एक्सचेंज कर सकते हैं, तो बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज होगी, जितनी ज़्यादा एनर्जी रिलीज होगी उतनी ज़्यादा स्टेबिलिटी होगी। अब कॉपर पे आ जाते हैं। कॉपर के केस में आपने क्या कर दिया भाई, एस में कितने इलेक्ट्रॉन भर दिए हैं, एस में आप लोगों ने यहाँ पर बेटा जी दो इलेक्ट्रॉन भर दिए, और डी में कितने इलेक्ट्रॉन है, एक, दो, तीन, ऐसे लिख सकते हैं, चार, पाँच, ये इलेक्ट्रॉन ही होते हैं, पाँच, पहले सिंगल ऑक्यूपाइड जाते हैं, छः, सात, आठ और ये नौ। अगेन एक सिंगल है, वो अच्छा नहीं लग रहा, ह्यूमन नेचर होती है, या तो सारे सिंगल हों या फिर सबकी गर्लफ्रेंड हो, तो ये भी कोशिश करेगा कि यार मुझे भी दिलाओ कहीं से भाई, तो एस से इलेक्ट्रॉन छीन लिया जाता है, ठीक है। तो एस से इलेक्ट्रॉन छीनना जाएगा बेटा जी, तो क्या हो जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन आ जाएगा इधर, ठीक है। अब देखो सिमेट्री आ गई है, है ना, सारे के सारे क्या हैं, पेयर्ड हैं, एक सिमेट्री दिख रही है। दूसरी बात है एक्सचेंज एनर्जी से, सेम स्पिन वाले एक्सचेंज कर सकते हैं, बहुत सारे एक्सचेंजेस पॉसिबल हैं और बहुत सारे एक्सचेंजेस पॉसिबल है, बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज होगी। तो ये एक रीजन होता है बेटा जी, दैट्स वाई क्रोमियम और कॉपर जो है क्या करते हैं, एस में दो इलेक्ट्रॉन नहीं रहने देते, वो एस में एक इलेक्ट्रॉन रहने देते हैं, वहां से इलेक्ट्रॉन छीन लेते हैं, थ्री डी फाइव। यहाँ पर भी एस में एक इलेक्ट्रॉन रहने देंगे और डी में क्या हो जाएगा, टेन। तो बेटा जी ये है, and that's all from my side. थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेना। एक दो जाते जाते क्वेश्चन पूछ लेता हूँ, एक है एफ ई टू पॉजिटिव और एक है C O three positive. F E का एटॉमिक नंबर ट्वेंटी सिक्स है, सी ओ का एटॉमिक नंबर ट्वेंटी सेवन है, इनकी कॉन्फ़िगरेशन भी जरूर बता देना। That's all in this video, और रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसको अपने फ्रेंड्स के पास भी शेयर कर देना। और इस लेक्चर के नोट्स आपको मिल जाएंगे टेलीग्राम चैनल जो कि Bharat Panchal sir के नाम से है। ख्याल रखिए, बहुत जल्द मिलते हैं। God bless you all, please take care, जय हिंद।